अब चलते हैं नैना देवी के दर्शन करने, जो कि नैनी झील के साथ साथ है और करीब दो किलोमीटर दूर है।
मौसम बहुत ही शानदार है, कभी बादल आ जाते हैं और कभी मौसम साफ हो जाता है। शहीद मेजर राजेश अधिकारी। नैनी झील में कई प्रजातियों की हजारों मछलियां हैं। संविधान निर्माता बाबा साहेब।
नैनी झील के साथ साथ माता के दर्शन करने के लिए पैदल पैदल चलना है। जय माता दी। बहुत ही शानदार मौसम है, काफ़ी अच्छी हरियाली है और बादल भी चारों तरफ से आ रहे हैं, चारों तरफ धुंध छाई हुई है।
नैनी झील को स्कंद पुराण में Tririshi sarovar भी कहा गया है। ऐसा कहते हैं कि अत्रि ऋषि, पुलस्त्य ऋषि व पुलह ऋषि ने मानसरोवर से लाकर यहाँ पर जल भरा था। नैनी झील पर वक्त मूवी का गाना दिन है बहार के तेरे मेरे इकरार के शूट हुआ था। इसमें शशि कपूर व शर्मिला टैगोर पर यह गाना फिल्माया गया था। झील में बोटिंग के चार्जेस मैं जब बोटिंग करूंगा तब डिटेल में बताऊंगा। अभी काफी कम लोग बोटिंग कर रहे हैं, नहीं तो झील में बहुत भीड़ होती है।
नैनी झील के सामने आपको एक से एक शानदार होटल्स मिल जाएंगी, जो कि वन थाउजेंड रुपीज़ से लेके शायद टेन थाउजेंड रुपीज़ तक की इसका वन डे चार्जेस होगा।
नैनी झील का आकार अर्धचंद्राकार है।
बहुत ही शानदार जगह है और बहुत ही खूबसूरत जगह है Nainital. इस रोड पर काफ़ी सारे होटल, रेस्टोरेंट की भरमार है यहाँ पर। आपको जैसा खाना चाहिए वैसा मिल जाएगा यहाँ पर और टेस्टी मिलेगा।
ये नैनी झील का दूसरा कोना है जिस पे हम थोड़ी देर पहले खड़े थे, जहाँ से हम रवाना हुए थे, वहाँ से हमने शुरू किया था। और नैना देवी मंदिर पे दूसरा कोना आता है इसका।
क्या नज़ारा है, देखते ही रहो, मन ही नहीं भरता।
यहाँ पर ई रिक्शा के लिए भी लाइन लगानी पड़ती है, ऐसे आप ई रिक्शा में बैठ के डायरेक्ट नहीं जा सकते। नंबर से आएगा आपका नंबर, लाइन से आएगा आपका नंबर। मैं ई रिक्शा से जा रहा हूँ और ये नैनी झील का नज़ारा है शानदार। नैनी झील पूरी तरह बादलों से ढकी हुई है, बहुत अच्छा कोहरा छा रहा है। Nainital में आने का पूरा पैसा वसूल हो गया आज मेरा।
तल्लीताल से मल्लीताल जाने के लिए रिक्शा मिल जाता है, दस रुपये पर पर्सन चार्ज करते हैं। बुकिंग काउंटर से टिकट लेना पड़ता है। इसी तरह मल्लीताल से तल्लीताल आते हैं, वह पचास रुपये में बाइकर्स भी छोड़ देते हैं। बाइकर्स हर जगह आपको खड़े मिल जाते हैं। पैदल भी जा सकते हैं, वह ई रिक्शा से भी जा सकते हैं। मैंने दोनों के बारे में बताया है। गोविंद वल्लभ पंत सर्किल से आपको लेफ्ट साइड मुड़ना पड़ेगा माता के मंदिर जाने के लिए। यहाँ से करीबी रेलवे स्टेशन हल्द्वानी व काठगोदाम है, वह हवाई अड्डा पंतनगर है, जो कि Nainital से पचपन किलोमीटर दूर है।
यहाँ पर शॉपिंग भी कर सकते हैं। मंदिर के आसपास काफी बड़ा मार्केट है कपड़ों का और रेस्टोरेंट भी है, फास्ट फूड मिलता है।
नैना देवी के मंदिर के बिल्कुल पास में गुरुद्वारा भी है। गुरुद्वारे में मत्था टेकने चलते हैं। जो बोले सोनिहाल सत श्री अकाल।
गुरुद्वारे के अंदर वीडियोग्राफी व फोटोग्राफी अलाउ नहीं है। गुरुद्वारा श्री गुरु सिंह सभा गुरुद्वारे में मत्था टेक कर पॉजिटिव एनर्जी फील हो रही है। माता के मंदिर के पास ही है गुरुद्वारा।
प्रेम से बोलो जय माता दी, सारे बोलो जय माता दी।
जय माता दी, जय माता। मंदिर के बाहर प्रसाद की दुकानें हैं, अपनी इच्छानुसार प्रसाद चढ़ा सकते हैं। स्वामी विवेकानंद छह दिन तक Nainital में रुके थे। वह नैना माता के दर्शन भी किए थे। मंदिर में प्रवेश करते ही गणेश जी व हनुमान जी की मूर्तियों के दर्शन करते हैं। नैना देवी का मंदिर इक्यावन शक्तिपीठों में आता है। यहाँ पर मां सती की बाईं आंख गिरी थी, वह दूसरी आंख हिमाचल प्रदेश में बिलासपुर में गिरी थी। माता के अश्रुधारा से यहाँ पर नैनी झील का निर्माण हुआ था। यहाँ पर भक्तों की सारी मनोकामनाएं पूरी होती है। यदि नेत्र से संबंधी कोई समस्या हो तो यहाँ ठीक हो जाती है। माता रानी के दर्शन करते हैं। माँ नैना देवी, माँ काली व गणेश जी महाराज विराजमान है। सन अठारह सौ अस्सी में लैंडस्लाइड से यह मंदिर नष्ट हो गया था। बाद में इसे दोबारा बनाया गया। अब भैरव बाबा के दर्शन करने चलते हैं। क्या शानदार नजारा है। जय भोलेनाथ।
नैना देवी की मंदिर के साथ दशावतार मंदिर भी है। मैं उसके मंदिर के वहीं से ये नैनी झील का ये शानदार नज़ारा दिखा रहा हूँ।
भगवान विष्णु के दस अवतारों के दर्शन करें। नाव में बैठकर भी मंदिर तक आ सकते हैं, तल्लीताल से नैना देवी मंदिर तक।
मंदिर का थ्री सिक्सटी का व्यू दिखाता हूँ मैं आपको।
माँ नैना देवी को देवी पार्वती का रूप माना जाता है, इसलिए इन्हें नंदा देवी भी कहा जाता है। माँ नंदा देवी की जय हो। इन पहाड़ों में जब मंदिर की घंटियों की आवाज आती है तो मन को बड़ा सुकून मिलता है और सारा वातावरण पवित्र हो जाता है।
अगर आप नैना देवी दर्शन करने आते हैं और यहाँ पर नैना देवी के पास मंदिर में एक धर्मशाला है, वहाँ रुकना चाहें तो वहाँ भी जाके रुक सकते हैं।
यह धर्मशाला मंदिर के साथ ही है।
धर्मशाला के कमरे और बेड ऐसे हैं। इस कमरे का चार्ज मात्र दो सौ रुपये है एक दिन का। कमरे के साथ अटैच लेट बाथ नहीं मिलेंगे आपको, कॉमन लेट बाथ है। इस धर्मशाला में किसी प्रकार की ऑनलाइन बुकिंग और किसी प्रकार की एडवांस बुकिंग नहीं होती है। जो पहले आएगा वो पहले पाएगा।
बारिश का मौसम है तो कमरों में सीलन थी, बिस्तर भी ठीक ही है।